चार जुन दो हज़ार तेज़् को युक्रेन ने रूस से कबजे वाले उलांकों को छुडाने के लिए जवाबी कारवाई शुरू की थी लेकिन इस जवाबी कारवाई की रफ्तार इतनी धीमी है कि अभी तक युक्रेनी सेना रूसी कबजे वाले इलाकों में रूस की सेना के पहले सुरक्षा घेरे को तोड़ने में भी नाकाम रही है हाला कि कुछ इलाकों में युक्रेनी सेना को बढ़त जरूर मिली है लेकिन अब ऐसा लगता है कि इस जवाबी कारवाई का कोई नतीजा नहीं निकलने वाला है और यही वज़े है कि अब अमेरिका इस से अपना पल्ला ज़ाड़ कर सारा ठीकरा युक्रेन के उपर फोड़ना चाहता है दर असल युक्रेन में बस कुछ ही महीनों बाद कडाके की सर्दी शुरू होने वाली है और अगर उस से पहले युक्रेनी सेना ने कोई कारनामा नहीं कर दिखाया तो उसकी ये जवाबी कारवाई विफल बानी जाएगी ये बात अमेरिकी सेना के जॉइन चीफ स्टाफ मार्क माईले कह रहे है और इसको लेकर अमेरिकी सेना के एक रिटाइट करनल अरल रासमुसेन का कहना है कि जवाबी हमले में युक्रेन को इतना नुकसान हुआ है जो कभी नहीं होना चाहिए था अंदाजा है कि जवाबी कारवाई के लिए युक्रेन के पास 30 दिनों का गोला बारू और सेना बची हुई है अमेरिकी रिटाइट करनल का कहना है कि युक्रेन के पास लड़ने के लिए 30 से 45 दिन का अनुकूल मौसम रह गया है इसके अलावा यूक्रेन के पास हत्यार भी खत्म हो गए हैं और पश्चमी देशों के पास भी उतने हत्यार नहीं रह गए हैं जो यूक्रेन को तेजी से सप्लाई किये जाए हाला कि अमेरिकी जानकारों का ये भी मानना है कि हो सकता है कि पश्चनी देश इस जवाबी कारवाई को सर्दियों में भी जारी रखें और इसको लेकर ये भी कहा जा रहा है कि ये कहना जंदवाजी होगा कि युक्रेन की ये जवाबी कारवाई विफल हो गई है आपको बता दे कि कील इंस्टीट फॉर वर्ल्ड एकॉनोमी के आकड़ों के मुताबिक रूस के आकरमन के बाद अमेरिका ने युक्रेन को 43.27 अरब डॉलर की सेन्य साहता दी है इसके अलावा हाल ही में अमेरिका ने युक्रेन को सिक्योरिटी पैकेज के तहट 60 लाग डॉलर की साहता का एलान किया था जिसके तहट अमेरिका युक्रेन को हवाई सुरक्षा बढ़ाने के उपकरण के साथ युद्सामकरी भी देगा झाल